हेलो एवरीवन, आप सभी का हमारे YouTube channel पे एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो देखिए आज हम करने वाले हैं Genetics का टॉप थर्टी एमसीक्यू और ऐसे करके हम अब लगभग सात आठ यानी कि एक एक टॉपिक से जो भी अब टॉपिक आएंगे Genetics के बाद बायोकेमिस्ट्री फिर प्लांट फैमिली, तो ऐसे करके हम लगभग ढाई सौ से तीन सौ एमसीक्यू करेंगे इस चैनल पे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अगर अभी तक आपने हमारे Telegram group को ज्वाइन नहीं किया तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, Botany The Burning Desire आप सर्च करके भी ज्वाइन कर लेना। वहां पे इसका क्विज भी होता है डेली सात बजे, फिर हम यहाँ पे डिस्कशन करते हैं, ठीक है। इसका पीडीएफ जो हमारे कोर्स में है सिर्फ उन्हीं को दिया जाएगा। कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप nine five six nine three six three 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 two पे कांटेक्ट कर सकते हैं या कहीं से भी पता चल जाएगा। Botany The Burning Desire का कोर्स है, एक सौ सत्तर लोग ज्वाइन है। MSc entrance, CUET, SSB, Orissa assistant professor के लिए ज्वाइन कर सकते हो। आपको डेमो लेक्चर चाहिए देख लो, समझ में आता है तो ज्वाइन कर सकते हो। अगला अब पहला ही क्वेश्चन है कि who is the regarded as a father of genetics. तो Genetics क्या है, स्टडी है हेरिडिटी एंड वेरिएशन का। तो फादर ऑफ Genetics कौन है, वो ग्रेगर जोहान मेंडल है। फादर ऑफ मॉडर्न Genetics हम बैटेसन को बोलते हैं, ओके। और क्या है, रॉबर्ट हुक, ये क्या किए थे, सेल की डिस्कवरी किए थे, सेल की डिस्कवरी। तो आपसे पूछे लिविंग सेल की डिस्कवरी किसने किया था, तो लिव सेल की डिस्कवरी लीवेनहॉक ने किया था। इन्होंने कौन सा बुक लिखा था, रॉबर्ट हुक ने लिखा था माइक्रोग्राफिया बुक लिखा था। कौन सा, माइक्रो, माइक्रोग्राफिया बुक लिखा था। और इन्होंने कौन सा बुक लिखा था, सीक्रेट ऑफ नेचर बुक लिखा था, सीक्रेट ऑफ नेचर बुक लिखा था। तो ये सब आप कॉपी में भी नोट कर लेना। डार्विन थे, ये नेचुरल सिलेक्शन के ऊपर स्टडी किए थे। और कौन सा, ओरिजिन ऑफ लाइफ नहीं जी, ओरिजिन ऑफ स्पीसीज बुक लिखे थे। कौन सा, ओरिजिन ऑफ स्पीसीज बुक लिखे थे। ओरिजिन ऑफ लाइफ लिखे थे कौन, ओपेरिन लिखे थे। ह्यूगो ड्रीवीज ने ओइनोथेरा लेमेआर्कानिया के ऊपर अपना एक्सपेरिमेंट किया, इवनिंग प्रिमरेज के ऊपर, और म्यूटेशनल थ्योरी दिया था, म्यूटेशन की थ्योरी। अगला क्वेश्चन है आपका, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, बी वाला होगा। अगला क्वेश्चन है, जब एक सिंगल जीन होता है मोर देन वन फिनोटाइप को कंट्रोल करता है तो उसे क्या बोलते हो, तो उसे बोलते हो आप प्लियोट्रॉपिक जीन, ठीक है। जैसे कैपिटल वाई जीन है, ये चूहे में कोट का कलर, चूहा किस कलर का होगा वो भी करता है डिसाइड, और अगर ये डोमिनेंट फॉर्म में आ गया तो ये डेथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, इसे लीथल जीन भी बोलते हैं। आक्सियोट्रॉपिक जीन वो होता है जो किसी भी ऑर्गेनिज्म को ग्रोथ के लिए बाहर से एक्स्ट्रा अमीनो एसिड या एक्स्ट्रा न्यूट्रिएंट को देने के लिए आक्सियोट्रॉपिक बोलते हैं उसे। एजोट्रॉपिक होता है नाइट्रोजन से संबंधित है, सोमेटिक सेल आप जानते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, जो मेंडल ने सेवन कैरेक्टर को लिया था, एक्चुअली में सेवन कैरेक्टर नहीं सेवन पेयर कैरेक्टर रहेगा, सेवन पेयर ऑफ फोर्टीन कैरेक्टर कहोगे आप, ठीक है। सेवन पेयर कैरेक्टर को लिया था, वो कितने क्रोमोसोम पे लोकेटेड थे, तो वो फोर क्रोमोसोम पे लोकेटेड थे, ठीक है। तो वो कितने क्रोमोसोम पे लोकेटेड थे, फोर पेयर क्रोमोसोम पे लोकेटेड थे। अगला क्वेश्चन है कि ऐसा इसमें से कौन सा साइंटिस्ट है जो मेंडल के रीडिस्कवरी से संबंधित नहीं है? देखो मेंडल ने अपना लॉ वो दे दिया था, लेकिन मेंडल को उनके लाइफ टाइम में उनको साइंटिस्ट का दर्जा नहीं मिला, क्योंकि उसी समय डार्विन वार्विन थे और मेंडल का काम दूसरों को समझ नहीं आया। तो मेंडल जब मर गए ना, उनको ब्राइट डिजीज हो गया था, किडनी डिजीज, किडनी डिजीज अठारह सौ चौरासी में मर गए। तो बाद में जाके इनकी रीडिस्कवरी हुई, ह्यूगो ड्रीवीज ने किया, सेरमार्क और कार्ल कोरेंस, ये अलग अलग जगह से स्टडी करके मेंडल की बातों को प्रूव किया। तो मूलर नहीं है भाई, मूलर जो है ये साइटोजेनेटिक्स ऐसे कर सकते हो, साइटोजेनेटिक्स, फादर ऑफ साइटोजेनेटिक्स या रेडिएशन हो जाता है, मतलब रेडिएशन का क्या रूप रोल है आपके जेनेटिक्स में। अगला क्वेश्चन है double standard model of DNA, actually में बी डीएनए का कब प्रपोज्ड किया गया? देखो प्रपोज्ड किया गया तो वाटसन क्रिक ने उन्नीस सौ तिरपन में प्रपोज किया था और इनके लिए उन्नीस सौ बासठ में उनको क्या मिला, नोबेल प्राइज मिला था उन्नीस सौ बासठ में। अगला क्वेश्चन है कि जब आप एक डीएनए का स्ट्रक्चर देखते हो तो वहां पे पूछ रहा है कि कौन सा बॉन्ड मिलता है शुगर और बेस के बीच में। जो नाइट्रोजन बेस होता है, पेंटोज शुगर होता है, तो उनके बीच में ना हाइड्रोजन बॉन्ड मिलता है ना फास्फोडाइस्टर बॉन्ड मिलता है, उसके बीच मिलता है एन ग्लाइकोसिडिक लिंकेज, यानी ग्लाइकोसिड। हाइड्रोजन बॉन्ड जो होता है दो बेस पेयर के बीच में मिलता है और दो न्यूक्लियोटाइड के बीच में फास्फोडाइस्टर, बैकबोन फास्फोडाइस्टर बनाता है। शुगर एंड नाइट्रोजनस बेस के बीच में ग्लाइकोसिडिक मिलता है। अगला क्वेश्चन है कि क्रोमोसोम पे वो कौन सा प्लेस होता है जहां पे एक पार्टिकुलर जीन मिलता है? तो क्रोमोसोम पे वो प्लेस जहां पे एक पार्टिकुलर जीन मिलता है उसे लोसाई बोलते हैं। आप जीन को कैसे डिफाइन करोगे? डीएनए का वो एरिया जो एक पार्टिकुलर काम के लिए पार्टिकुलर काम करे तो उसे जीन करोगे, ठीक है। जीन टर्म जोहानसन ने दिया था, ठीक है, उन्नीस सौ नौ में। Which of the following scientist propose the term genetics? नहीं, Genetics टर्म है, टर्म जीन होगा तो जोहानसन इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। लुइस पाश्चर ने अपना फर्मेंटेशन है सबके बारे में बताया था। Bateson father of modern genetics, Mendel father of genetics. अगला क्वेश्चन है स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट है जो गलत है? क्या है? गलत है। तो डोज जो है फादर ऑफ फादर है न्यूरोस्पोरा जेनेटिक्स, यानी इन्होंने हैप्लॉयड जेनेटिक्स के ऊपर काम किया था। इन्होंने न्यूरोस्पोरा क्रासा जो कि एस्कोमाइकोटिना का मेंबर है तो उसके ऊपर काम किया था। मूलर जो है एक्सपेरिमेंटल जेनेटिक्स है, मूलर ने रेडिएशन रेडिएशन में काम किया था। One gene one enzyme hypothesis के बारे में बताया था बीडल एंड टैटम ने, तो ये भी सही है। मूलर जो है देखो एक्सपेरिमेंटल जेनेटिक्स नहीं साइटोजेनेटिक्स होंगे, तो ये यही राइट होगा। एक्सपेरिमेंटल जेनेटिक्स जो है मॉर्गन है, कौन है जी? मॉर्गन, ठीक है, ड्रोसोफिला के ऊपर काम किए थे, तो ये वाला ये गलत है, तो यानी यही सही होगा। जीन टर्म जोहानसन ने दिया था, हमने बताया। अगर कोई इंडिविजुअल है वो अगर सिर्फ ओनली वन जीन, यानी कि आप जानते हैं एक्स एक्स होगा तो ये फीमेल रहेगी, अगर एक एक्स डिलीट हो जाए एक ही एक्स रहे तो इसे आप क्या कहोगे? हेमीजाइगस कहोगे। जीन पेयर में का सिर्फ एक जीन उसके पास रहे तो उसे आप क्या कहोगे? उसे आप हेमीजाइगस कहोगे। Got it.
चलो आगे चलते हैं। Different genotype produce same phenotype. अगर डिफरेंट डिफरेंट जीनोटाइप है, अगर वो इन्वायरमेंट की वजह से सेम सेम फिनोटाइप प्रोड्यूस करने लगे तो उसे आप कहोगे फिनोकॉपी। फिनोटाइप क्या होता है? External appearance of any organism, any plant. अगर वो बाहर से कैसा दिखता है, छोटा है, बड़ा है, काला है, नीला है, पीला है, that is the phenotype. Genotype, what is the genetic maker makeup of that organism is known as the genotype. Okay, pre formation theory given by, तो प्री फॉर्मेशन थ्योरी जो है प्री मेंडेलियन Genetics में मेंडल से पहले स्वामर्डन ने दिया था। इन्होंने बताया था कि एक्चुअली में जो स्पर्म होता है, स्पर्म के टिप में ऑलरेडी एक इंसान होता है, इसे होमनकुलस बोलते हैं या लिटिल मैन बोलते हैं। तो यही जाता है फीमेल के बॉडी में, फीमेल के बॉडी में जाके यही स्पर्म डेवलप हो जाता है एक्चुअली में चाइल्ड में। तो प्री फॉर्मेशन थ्योरी में यही बताया जाता है कि फीमेल जो है इंक्यूबेटर की तरह है, फीमेल का कोई रोल वोल नहीं है, एक्चुअली में स्पर्म के टिप पे इंसान होता है, वही डेवलप हो जाता है। ठीक है, वुल्फ ने एपिजेनेसिस थ्योरी दिया, डार्विन ने पैनजेनेसिस थ्योरी दिया, पाइथागोरस ने वेपर थ्योरी दिया। तो ये सब आपको क्लास में बताया गया है। ठीक है, तो हमें प्री फॉर्मेशन थ्योरी के बारे में जान लिए। पैनजेनेसिस थ्योरी किसने दिया था? तो पैनजेनेसिस देखो डार्विन ने दिया था। डार्विन क्या बताते थे कि भैया क्या होता है, इंसानों के जो होते हैं मेल और फीमेल के अलग अलग बॉडी पार्ट में कुछ जेम्यूल लाइक स्ट्रक्चर बनते हैं, जेम्यूल बनते हैं, और वही जेम्यूल होते हैं जो रिप्रोडक्टिव सेल्स में इकट्ठे होके फ्यूज होके क्या बनाते हैं, एक चाइल्ड बनाते हैं। तो अब इसको देखो डिस्कार्ड कर दिया गया। ये कहते थे कि अलग, जैसे मान लो ये एक इंसान है, अब मान लो इस इंसान का हमने हाथ कट कर दिया, ठीक है, तो हाथ वाला जेम्यूल तो जाएगा नहीं फ्यूज करने के लिए, तो बच्चा क्या होगा, उसके पास हाथ ही नहीं रहेगा, बच्चा का एक ही हाथ रहेगा क्या? ऐसा तो नहीं है, हाथ बनता है। तो पैनजेनेसिस थ्योरी को भी डिस्कार्ड कर दिया गया। स्पर्म एंड ओवम डिस्कवर्ड है, तो स्पर्म और ओवम की डिस्कवरी एक्चुअली में ल्यूवेनहॉक ने बताया, और इन्होंने बताया कि भैया देखो पैनजेनेसिस वेनेसिस कुछ नहीं होता, एक्चुअली में स्पर्म ओवम होते हैं, फर्टिलाइज होकर यही होता है। हुक के बारे में हमने बताया। बोनट क्या कहते थे, जैसे स्वामर्डन कहते थे कि स्पर्म टिप पे जो मेल होता है, चाइल्ड होता है, ऐसे बोनट हो, बोनेट थे ना, ये कहते थे अरे भैया स्पर्म पे नहीं, ओवम पे एक चाइल्ड होता है, ओवम में एक चाइल्ड होता है, ये डीएक्टिवेट फॉर्म में रहता है, स्पर्म आके इसको क्या करता है, सिर्फ एक्टिवेट कर देता है, तो इससे बच्चा बन जाता है। तो बोनेट को भी डिस्कार्ड कर दिया गया। अगला क्वेश्चन है, cave fishes is the exception of each of the following theory. तो देखो क्या होता था, लैमार्क थे जो theory of acquired character use and disuse क्या बोलते थे, तो कहते थे कि जो आर्गन आप ज़्यादा यूज करोगे वो ज़्यादा डेवलप हो जाएगा, ठीक है, ऐसे करके। तो केव फिशेस जो है आपका वो एक्सेप्शन है थ्योरी ऑफ एक्वायर्ड इनहेरिटेंस का। देखो केव फिशेस नहीं, एक्सेप्शन नहीं होगा, एग्जाम्पल होगा, यहाँ पे एग्जाम्पल होना चाहिए। जैसे केव फिशेस का लेके उन्होंने बताया था कि जैसे देखो क्या होता है ना, केव फिशेस में वो आंखों का अपने यूज नहीं करते हैं तो उनके आंखें जो होती हैं वो खत्म ही हो जाती हैं, केव फिशेस में वो अंधी बनती हैं। तो लेकिन बाद में वो जिराफ उराफ को लेकिन नहीं एक्सप्लेन कर पाए थे, बाद में डिस्कार्ड कर दिया गया था। विजमान आए थे, इनकी वाट लगा दिए थे। लिंकेज उंकेज क्या होता है हम आपको आगे बताएंगे, कैसे क्रोमोसोम पे जीन होते हैं एक दूसरे से। जर्म प्लाज्म थ्योरी किसने दिया था? ये दिए थे विजमान ने। इन्होंने बताया था कि दो तरह के सेल होते हैं, सोमैटिक और जर्मिनल। तो जो भी कैरेक्टर हैं जो जर्मिनल सेल में, वही एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में जाते हैं, सोमैटिक सेल के नहीं जाते। इन्होंने चूहा का पूंछ काट के एक्सपेरिमेंट किया था। अगला क्वेश्चन है कि एक्सपेरिमेंटल मटेरियल कौन था मेंडल का? तो वो पाइजम सटाइवन यानी कि पी था। स्वीट पी लिंकेज के लिए था, ठीक है, चिक पी काउ पी नहीं होगा। आप बताओ कमेंट सेक्शन में चिक पी का scientific name and cow pea का साइंटिफिक नेम कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं चेक करूंगा। How many character are related to colour in Mendel experiment? तो तीन कलर, तीन था, एक था फ्लावर का कलर, एक था सीड का कलर और एक था पोड का कलर। तो तीन कैरेक्टर ऐसे थे, मतलब सेवन पेयर ऑफ कैरेक्टर में, मतलब सीड का कलर कैसा है, येलो है कि ग्रीन है, पोड का कलर कैसा है, फ्लावर का कलर कैसा है, पर्पल है, व्हाइट है। तो तीन कलर ऐसे थे, मतलब तीन कैरेक्टर ऐसे थे, तीन पेयर जो कलर से रिलेटेड थे। How many character are chosen by Mendel for his experiment? How many character, how many pair होता ना तो आंसर आप सेवन लगाते हैं, लेकिन how many है तो आपको फोर्टी लगाना पड़ेगा, ठीक है। जीनोटाइप क्या है? तो जीनोटाइप है genetic composition of any organism या genetic composition of any an individual, तो ये डी वाला आंसर होगा, बता दिया था। कौन सा टेक्निक मेंडल के द्वारा यूज किया जाता है? देखो वो पी के ऊपर काम करते थे, अब वो चाहते थे कि भैया हम सेल्फ फर्टिलाइजेशन कराए तो वहां से एंथर को रिमूव कर देते थे। वो चाहते थे कि सिर्फ फर्टिलाइजेशन हो तो वो बैगिंग कर देते थे ताकि क्रॉस पॉलिनेशन ना हो सके। तो ए बी दोनों सही होगा। यूनिट ऑफ इनहेरिटेंस क्या है भैया? आप जैसे भी दिखते हैं जीन की वजह से दिखते हैं, जेनिक कंपोजिशन आपका कैसा है, तो यूनिट ऑफ इनहेरिटेंस आप क्या कह सकते हो, जीन को कह सकते हो। एलील क्या होते हैं? जैसे alternate form of the gene pair, ये क्या, ये क्या कहलाते हैं, एलील कहलाते हैं। जैसे मान लो एक जीन है वाई, इसका alternate form small Y, capital W का स्मॉल डब्ल्यू, तो ये इसके लिए ये एलील है, अल्टरनेट फॉर्म को हम एलील कहते हैं। ऐसा कौन सा स्ट्रक्चर है जहाँ पे जीन पेयर में नहीं हो सकते? तो जाइगोट देखो टू एन होता है, ठीक है, ये भी टू एन होता है, ये तो थ्री एन होता है, तो ये जो है गैमिट ये हमेशा हैप्लॉयड होता है, तो यहाँ पे जीन पेयर में नहीं हो सकते हैं। जीनोटाइप फिनोटाइप कॉन्सेप्ट किसने बताया था? तो जीनोटाइप फिनोटाइप कॉन्सेप्ट के बारे में बैटसन ने बताया था, ये बात आप याद रखना। सटन एंड बावेरी ने क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस दिया था। क्या दिया था? Chromosomal theory of inheritance, theory of inheritance दिया था। Got it.
पुनेट ने पुनेट स्क्वायर दिया था, ऐसे करके कि भैया ऐसे कर लो, फिर यहाँ पे जीन बना लो, कॉर्नर पे रख लो। Which of the following not a dominant character, इसमें से कौन सा डोमिनेंट कैरेक्टर नहीं है? तो देखो टर्मिनल फ्लावर ये रिसेसिव कैरेक्टर है, जो एक्जियल फ्लावर होते हैं ये होते हैं dominant character. Axial is a dominant, terminal is a recessive. Tall जो है डोमिनेंट है, ग्रीन पोर्ट कलर भी डोमिनेंट है, येलो सीड कलर भी डोमिनेंट है। तो देखो इस तरीके से हमने Genetics का बहुत ही सिंपल तरीके से आ, कितने क्वेश्चन हमने आ, बता दिए आपको, छब्बीस क्वेश्चन। तो ऐसे करके डेली पंद्रह से बीस मिनट की क्लासेस होंगी मैक्स मैक्सिमम। तो आपको डेली क्लास में जुड़ना है। आप देखो ये पीडीएफ जैसे सबको तो नहीं प्रोवाइड कर सकता, अब इसको क्या किया जाएगा, इसको मार्क कर दिया जाएगा राइट आंसर आपको जो हमारे कोर्स में ज्वाइन है उनको दे दिया जाएगा। ओके, तो आप देख लेना, आपका आज का क्लास भी हुआ है तो बढ़िया से क्लास कर लेना, और ऐसे ऐसे क्वेश्चन रहेंगे हम आपको सारा बताएंगे। ओके, देखो यहाँ पे एक और चीज़ है, कार्ल कोरेंस, इन्होंने क्या किया था 1908 ईस्वी में क्या किया था, थ्योरी ऑफ इनकम्प्लीट डोमिनेंस दिया था। मिराबिली जलापा और स्नैपड्रैगन, यहाँ पे जीनोटिपिक फेनोटिपिक रेशियो सेम होते हैं, यानी कि वन टू वन। ओके, चलता हूँ, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.